आज का टोपिक यह है कि निफ्ट का अगर मैं देखता हूं कि पिछले जो भी रेकॉर्ड्स है पास्ट यह कि उसमें तीन सेंटर है दिल्ली बॉंबे बैंगलूरों सबसे पहले खतम होता है कभी मॉंबई 1st खतम हो जाता है कभी दिल्ली 1st खतम होता है बैंगलूर हमेशा थ सेंटर है उसमें से स्र cutting Autism Apare सबक्रेश क्यूं है क्या बाके 3 चैनल सम्ट सबसे था है कि उस पे जाने से ही एकदम केобрी करियर सेट हो जाएगा या यह स्रपश्थ एक ओस कॉंसप्ट है माइंसेट वाल स अफ़ोग अब जह सकते हैं गयो इस अ को डिनो में जाना यह इसके बारे में आज डिटेल में बात करेंगे सबसे पहले हम लोग इस चीज़ को समझ लेते हैं कि दिल्ली, मुंबाई और बैंगलोर का इतना सारा क्रेज क्यों है The first and foremost reason यह है कि इंडिया के जितने celebrity designers है जो निफ्टियन है, एक्स निफ्टियन है उनका जो maximum number है वो इन तीन colleges से आए है इसलिए सबको यह लगता है कि यह तीन college ही निफ्ट का college है The best NIFT college बट यह सच नहीं है, क्यों? पहली बात यह है कि जब निफ्ट खुला था 86 में तब 5 center के साथ खुला था जिसका पहला तीन center ही था दिल्ली, बंबे और बंगलरु और उसके साथ था चिन्नाई और हाइदरवाद चिन्नाई हाइदरवाद में इनिशाल डेज में थोड़ी सी I think language or cultural constraint था बाकी यह जो तीन शहर थे, Bombay, दिल्ली और बंगलरु इस मोर्ग क्रस्मो पॉलिटन तभी सारे जाएगे से जो भी टैलेंट्स था यह तीन colleges में आये और second कारण जो है, 86 में स्टार्ट हुआ था मैंने आपको बोला है, now it's a 35 years old establishment है तो जो भी आये यहां पे पढ़ने के लिए उस टाइम पे जो भी नेम है आज के fashion industry में, big celebrities है उन लोगो 35 years मिले है के fashion industry में काम करे अपना नाम करे तो यह नहीं है के सिर्फ वहां से निकले है, इसी लिए ही वो लोग आज नाम करे है, वो लोग नाम करे है अपने talent पे अग क्यालकाटा गादने अगर खुला था 92 में, तो यू कन सी देर इस गैप उसके बाद फिर से पाथ साल बाद और खुला, तो बाकी निफ सेंटर्स अर कंपरेटिवली यंग, that is why जो भी designer वहां से निकल रहा है, उनके पास अभी भी time है दिखाने के लिए, but this is just a matter of time, इ आपको एक समझ में आएगा, कि 86 is not a time, जो बहुत globalized था, हम लोगों के हाथ में smartphone नहीं थे, laptop और इतने internet का दुनिया नहीं था, काफी सरे चीज़े practical travel, practical existence पे depend करता था, इने क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि उस टाहिए पे शायद मॉंबाई थोड़ा सा फैशन हब है, क्यों industry and all, rise कर रहा है वहाँ पे, लोगों को काम करने के लिए आसां हुआ था, so कुछ advantage उस टाहिए था, आज ये पूरे जो smartphone के दुनिया है, ये जो internet का generation है, इसमें ये वाला advantage, बहुत ज़्यादा advantage और रहा नहीं है, दिल्ली as because NIT का main center था शूरू से, तो जो experience faculty थे, वो दिल्ल and same thing with Bangalore, थोरा सा जो भी local लोग थे, वहाँ पे, जो industry है, other, South care and all, वो industry के लिए लोग पहुंसते थे वहाँ पे, but ये सब चीज उस time के लिए माई ने रखता था, जिस time पे ये जो communication है, इतना advanced communication नहीं था, ऐसे Instagram नहीं था, अभी Instagram के posting से लोग को Hollywood पे भी काम मिल जाता है, जुरूरी नहीं है कि वहाँ पे है, कौन से जाएगा पे बैट के सीख रहा है, important आज सबसे जादा हो गया है, कि तुम क्या कर रहे हो, क्या दिखा रहे हो, because जो internet तुमको लोगों से connect किया है, वही internet बहुत लोगों के एकसाद कर दिया है, so competition बड़ा है, so the main criteria, main focus should be your own talent, understand and perception not the centers, so अभी एक चीज़ समाजना जुरूरी है, जो 17 NIFT है, right now, across the NIFT, जो इनके way of studies है, वह बिलकुल एक्वाल है, जो उन लोगों के pattern of teaching है, वह एक्वाल है, even the infrastructure है, वह भी एक्वाल है, मतलब अगर, मतलब अगर बहुत ground level पर मैं example दूँ कि अगर NIFT Delhi में तेरा सलाई मेशीन है, तो NIFT कर नोर पर भी तेरा सलाई मेशीन है, so ऐसा कुछ नहीं है कि किसी भी एक जागे पर जाके मेरे कुछ ज्यादा facility मिल जाएगा, किसी भी जागे पर जाके कम मिलेगा, चहां तक मुझे ल जरूरी है, बहुत जरूरी है, इस बात को एक दम ध्यान से समझो, NIFT में जो भी faculty होता है, वो NIFT का एक internal test होता है, उसके parameter है, वो parameter क्रोस करने के बाद ही लिया जाता है, so ऐसा कुछ नहीं है कि किसी भी faculty को किसी भी तरह के चीज़े नहीं आएगा और किसी को जादा जाएगा वो नहीं होता है, उनकी जो knowledge base है, उनका जो teaching style है, सब कुछ का पहला test होती है, सब को PhD holder होना पड़ता है, और भी कुछ कुछ चीज़े है, जो मैं permanent faculty उनके लिए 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 और बाकी guest faculties भी है, guest faculties generally shift होते रहते हैं, different center to center, तो जो teaching practice है, जो faculties है, जो infrastructure है, इन सब के अगर parameter देखे, then nift is actually cool, they are replicating, इसमें कोई फरक नहीं है, landscape के फरक और canteen के फरक छोड़के, so ऐसा कुछ नहीं है, कि यहीं पे मुझे ज़्यादा मिलेगा, कम मिलेगा, और जो market वाली बात है, मैं एक चीज़ परसॉनल experience में बताऊंगा, चार साल तो nift में हो, चार साल market के अपने टैलेंट को इंखाने में टाइम देना ज्यादा जूरूरी है, because again मैं repeating, जिन लोगों ने नाम किया है अपने टैलेंट के बालबुते में, किया है,